Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing great. मैं vicky kumar bahadur आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul commerce academy में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class twelfth business mathematics and statistics यानी कि बीएमटी का जो determinants चैप्टर है, जो एक्सरसाइज सिक्स है, उसका हम लोग आज determinants का एक्सरसाइज सिक्स बी करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर वन ए का वन और two, question number one B का वन और टू, और साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर टू, थ्री, फोर और फाइव। इससे पहले मैं आप लोगों को जो हूं इस चैप्टर से रिलेटेड जो है सात इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को अभी दूंगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन एग्जाम में जो है पूछे जाने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। वो सारा क्वेश्चन मैं जो हूं अभी आप लोगों को दूंगा। बेसिकली ये जो पूरा एक्सरसाइज है determinants का सिक्स बी, इसमें कुछ करना नहीं होता है, बस आपको क्या करना है कि ये जो हम लोगों का determinants दिया हुआ होगा हमको उसका एक्सपेंशन निकालना है, यानी कि उस determinants को सोल्व करके उसका एक वैल्यू फाइंड आउट करके बताना है। अब देखो, इसको सोल्व करने के लिए यानी determinants का एक्सपेंशन, एक्सपेंशन निकालने के लिए कई तरीके होते हैं। आप चाहे तो रो को घटा के निकाल सकते हैं, रो को जोड़ के निकाल सकते हैं, मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं। आपको जिस कॉन्सेप्ट से इसको बनाना है आप उस कॉन्सेप्ट से इसको बना सकते हैं। एक एक करके सब चीज डिटेल्ड में जानेंगे, ठीक है। और इससे पहले का अगर आपने determinants का एक्सरसाइज सिक्स ए नहीं देखा है यानी पार्ट ए नहीं देखा है तो उसका वीडियो ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहां से जाके देख सकते हैं। कोई सब्जेक्ट कोई चैप्टर पढ़ना है, ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, आप जाके उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। चलो अब समय नहीं गवाते हैं और स्टार्ट करते हैं हम लोग determinants. हाँ, उससे पहले आप लोगों को हम कुछ कुछ क्वेश्चन दे दे रहे हैं। ये देखो, ये जितने भी क्वेश्चन हम आप लोगों को दे रहे हैं ये आपके jac बोर्ड में ये पूछा हुआ क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन का पूछा जाने का इस साल भी बहुत ज्यादा चांसेस है। तो इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग हमको कमेंट करके जरूर बताओगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिए, ठीक है सर जी, चलो। और हाँ, जो भी क्वेश्चंस दे रहे हैं सबका आंसर हमको चाहिए, जिसका आंसर पहले आएगा उसका आंसर को हम नीचे पिन अप करके रख देंगे, ठीक है। चलो ये थ्री क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। ये और बाकी का टू क्वेश्चन है, हो गया। आगे बढ़ते हैं, ये बाकी का और दो क्वेश्चन है, हो गया। ये सात क्वेश्चन आपको बनाना है। अब आप बोलोगे कि सर आखिरकार ये सात क्वेश्चन कैसे बनेंगे, इसको जानने के लिए अभी हम लोग एक्सरसाइज सिक्स बी पढ़ते हैं, वहां अगर उस कॉन्सेप्ट को समझ गए तो ये आप लोग से इजी तरीके से जो है वो बन जाएगा। ठीक है सर जी, अच्छी बात है, चलो सिखा दो। तो ये एक्सरसाइज सिक्स बी है भाई, तो इसमें से एक कई सारे क्वेश्चन है, तो अब हम लोग इसको तोड़ तोड़ करके करेंगे। तो चलो एक्सरसाइज सिक्स बी का सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है सर जी, हाँ करते हैं। चलो तो सिक बनाने से पहले सबसे पहले क्या करते हैं, इन दोनों दो अलग अलग क्वेश्चन है ना, तो एक काम करते हैं, बीच में इस तरीके से एक लकीर डाल देते हैं, ठीक है, ताकि सोल्व करने में हमको क्या हो, इजी हो। ठीक है सर, देखो अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ए एवेलुएट करने बोला है, एक मैट्रिक्स एक determinants दे रखा है सेवन फिफ्टीन एट ट्वेंटी और इसको सोल्व करने बोला। तो सबसे पहले देखो हम लोग पॉइंट नंबर वन को इधर सोल्व करेंगे, टू को उधर सोल्व करेंगे। तो ये determinants है, तो determinants का पहले इसको शेप में डालेंगे, determinants is equal to seven फिफ्टीन एट ट्वेंटी। अच्छा पहले ये बताओ ये कितना बाई कितना का determinants है? टू बाई टू का। टू बाई टू का इसलिए क्योंकि इसमें दो रो है और दो कॉलम है, ठीक है। जब कभी भी टू बाई टू का determinants होता है तो इसको सोल्व करने के लिए कुछ नहीं करेंगे, क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस कर देंगे, यानी तिरछा गुना करेंगे। सबसे पहले हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे सेवन इंटू ट्वेंटी को और फिर हम लोग माइनस करेंगे एट इंटू फिफ्टीन को, क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम लोग माइनस करेंगे, ठीक है। तो सात दूनी चौदह, ये हो जाएगा एक सौ चालीस हो जाएगा हम लोगों का, ठीक है। और फिर जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, एक मिनट सही मल्टीप्लाई हो रहा है ना, ठीक है, और पंद्रह अठे एक सौ बीस हो जाएगा। जब ये घट जाएगा, घस के कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ये मेरा ट्वेंटी हो गया आंसर। बताओ जी हार्ड लग रहा है, कुछ है इसमें? कुछ नहीं है सर जी। दो determinants रहेगा, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे आपस में और क्रॉस मल्टीप्लाई करके उसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, हो गया आंसर। आया समझ में? ठीक है सर जी, वेरी गुड सर जी। अब नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट नंबर टू। तो पॉइंट नंबर टू में भी आओ, पहले इसको determinants में लिखते हैं। तो determinants is equal to six minus three seven और टू। अब इसको क्या करेंगे सर जी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है सर जी, करते हैं। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू टू और माइनस हो जाएगा सेवन इंटू माइनस थ्री, ठीक है। इसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे तो छः दूनी बारह और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सात तिया इक्कीस, जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री। वाह सर वाह, मजा आ गया सर, हम तो सीख गए determinants का वैल्यू निकालने। हाँ, ऐसे ही determinants का जो है वो वैल्यू निकलता है। इसी के बेस पे आगे का हम आप लोगों को क्वेश्चन दिए थे, बना देना मल्टीप्लाई पर कर करके आंसर, ठीक है। चलो अब ये तो था इजी क्वेश्चन। अब जैसे जैसे क्वेश्चन में आगे बढ़ेगा थोड़ा सा क्वेश्चन का पैटर्न जो है वो बदलता जाएगा। हाँ ठीक है सर जी, कोई बात नहीं, बदलने दो पैटर्न, हम लोग कर लेंगे सर। चलो अब देखो ये क्वेश्चन नंबर हम लोगों का बी का वन नंबर दिया है, बोला गया है x का मान निकालिए जबकि find the value of x when एक determinants दिया है x one x x is equal to twenty, हमको x का वैल्यू निकालना है, ठीक है सर। तो पहले determinants में इसको तोड़ो, तो लिखते हैं हम लोग determinants इज इक्वल टू, सबसे पहले लिखना पड़ेगा ना x one x x is equal to twenty. अब सिंपल पैटर्न है, करेंगे कुछ नहीं, सेम वही पैटर्न में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई होगा x इंटू एक्स फिर minus x into one is equal to twenty. हम किए कुछ नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लाई किए और उधर ट्वेंटी है तो ट्वेंटी छोड़ दिए, ठीक है। चलो ठीक है, अब इसको सोल्व करो तो x इंटू एक्स तो ये हो जाएगा x square minus x into x करेंगे तो x होगा इज इक्वल टू ये हो गया हम लोगों का ट्वेंटी इज इक्वल टू ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, ये ट्वेंटी को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा minus twenty is equal to zero. अब देखो ये रैखिक समीकरण यानी द्विघात समीकरण के कॉन्सेप्ट पे है या नहीं है, लीनियर इक्वेशन में है कि नहीं है, है। तो अब पैटर्न समझना जो हम आप लोगों को सिखा रहे हैं अभी। ये हो गया x square minus x minus twenty. तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ एक्स के साथ जो वैल्यू रहेगा उसको इस नंबर के वैल्यू से मल्टीप्लाई करते हैं।
यहाँ कुछ नहीं है, x सिंगल है तो x के साथ तो वन छुपा रहेगा। तो सपोज कर लो कि यहाँ पे वन छुपा है और इसको ट्वेंटी से इंटू करेंगे तो वन इंटू ट्वेंटी करेंगे तो ये ट्वेंटी आएगा। अब क्या करना है आपको, ये जो बीस है इस बीस का आपको एलसीएम लेना है और एलसीएम लेकर इसको इस तरीके से तोड़ना है कि जोड़ने और घटाने से x आ जाए और मल्टीप्लाई करने से ट्वेंटी आ जाए, ठीक है। हाँ सर ठीक है, चलो तो ट्वेंटी का हम लोग यहाँ पे लेते हैं एलसीएम, तो दो का एलसीएम लेंगे तो ये दस बार में टूटेगा, फिर दो का एलसीएम लेंगे तो पांच बार में टूटेगा। अब पांच से तो जरूरत नहीं है, तो एक हो गया हम लोगों का फाइव और देखो टू टू जा फोर, तो देखो एक हो जाएगा फाइव और फोर। अगर फाइव और फोर को घटाएंगे तो एक्स भी निकल जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी भी निकल जाएगा। हाँ सर ठीक है। अब देखो इसको पैटर्न में यहाँ पे तोड़ रहे हैं तो ये x square minus five x plus four x minus twenty is equal to zero. हम किए कुछ नहीं है, जो मेरा जो फाइव और फोर आया था उसी को हम लोग क्या किए यहाँ पे इक्वेशन में तोड़ के दिखा दिए। ठीक है सर जी, दिखा दिए। अब क्या करेंगे देखो, अब यहाँ जो एक्स स्क्वायर और माइनस फाइव एक्स है उन दोनों से कॉमन लेंगे, तो भाई दोनों में तो एक्स कॉमन है मेरा, ठीक है, एक्स कॉमन हो जाएगा तो ये एक्स माइनस फाइव बचेगा और plus four x minus twenty में क्या कॉमन होगा मेरा, तो माइनस इसमें मेरा कॉमन हो जाएगा आपका प्लस फोर कॉमन हो जाएगा, प्लस फोर कॉमन हो जाएगा तो क्या बचेगा x minus five is equal to zero, ठीक है। अब चलो भाई बगल वाला को हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको इरेज कर रहे हैं, ठीक है। आई होप आशा करते हैं कि आप इसको लिख चुके होंगे या स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अब इसको इरेज करते हैं क्योंकि बगले में इसको जो है हम लोग सोल्व कर दे रहे हैं, ठीक है। ठीक है सर, यहाँ से इसको करते हैं। चलो तो ये क्या है, अब देखो ये जो हम लोगों का यहाँ समझना, ये जो हम लोगों का x था और ये फोर, इसको एक साथ ले लेंगे, ठीक है। तो ये x प्लस फोर एक साथ ले लिए और बाकी ब्रैकेट वाले दोनों को एक साथ ले लिए, x minus five is equal to zero, ठीक। अब एक एक करके सोल्व करेंगे, x plus four is equal to zero और इधर अलग से सोल्व करेंगे हम लोग x minus five is equal to zero, ठीक। तो x minus x plus four is equal to zero है, यानी कि x is equal to minus four आएगा और जब इसको सोल्व करेंगे तो x is equal to आ गया मेरा five, therefore x is equal to five comma minus four ऐसे लिखो या लिख सकते हैं x is equal to minus four comma five, दोनों में से कुछ भी लिखो, ये मेरा आ गया आंसर। आया बात समझ में? बोलो जी, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है सर जी, मल्टीप्लाई करके वैल्यू पुट करके निकाल देंगे, हो गया, बन जाएगा। बोलो कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। इसी के बेस पे ही तो हम आगे आप लोगों को क्वेश्चन दिए थे अभी, सेम इसी तरीके से डायरेक्ट सोल्व होगा, डायरेक्ट सोल्व होगा, डायरेक्ट सोल्व नहीं होगा तो लीनियर इक्वेशन में सोल्व होगा। आ गया समझ में? ठीक है सर जी, आ गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब ये तो बी नंबर वन का, बी का वन था, अब इसका बी का टू में आते हैं। ये देखो बी का टू, सेम उसी टाइप का ये प्रोसीजर में है। सेम बोला एक्स का मान निकालिए यदि, find the value of x if, ठीक है। तो सबसे पहले इसको लीनियर इक्वेशन लिखेंगे, ट्रिंगल इज इक्वल टू ये हो गया फोर एक्स Sixteen x x is equal to ये हो गया माइनस फिफ्टीन। अब सिंपल सा बात है भाई, सेम वही प्रोसीजर से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फोर एक्स और एक्स को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों का फोर एक्स इंटू एक्स और minus x into sixteen is equal to minus fifteen, ठीक। अब चलो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो four x square minus sixteen x is equal to minus fifteen है, यानी four x square minus sixteen x, उधर प्लस में पन, माइनस में पंद्रह है, इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा पंद्रह x is equal to zero. अब सेम देखो ये क्या आया है, four x square minus sixteen x plus fifteen x is equal to zero. अब क्या करेंगे, अभी हम कॉन्सेप्ट समझाए थे ना, ये जो फोर है इसको हम लोग किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह से, तो पंद्रह चौके क्या हो गया साठ। अब इस साठ का एलसीएम लेंगे और ध्यान रखना कि साठ का एलसीएम को इस तरह से तोड़ेंगे कि जोड़ने और घटाने से सोलह आ जाए और मल्टीप्लाई करने से साठ, ठीक है। तो देखो साठ का एलसीएम लेंगे तो दो से कर डिवाइड करेंगे तीस बार में, दो से डिवाइड करेंगे पंद्रह बार में, तीन से डिवाइड करेंगे पांच बार में, और पांच का तो ऐसे भी कोई सेंस नहीं बनता है, ठीक है। तो देखो तो भाई अगर हम ऐसे करते हैं कि पांच दूनी दस, टू इंटू फाइव, तो पांच दूनी क्या हो गया दस और दो दूनी छः, टू इंटू थ्री, दो तिया छः यानी कि सिक्स। तो बताओ टेन और सिक्स को कंपेयर करेंगे तो क्या नहीं निकल जाएगा, टेन और सिक्स को कंपेयर करके? सर बिल्कुल निकल जाएगा। तो आओ इसको तोड़ते हैं, तो ये मेरा है यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर, क्या है हम लोग का फोर एक्स स्क्वायर है, थोड़ा साइड हो जा रहे हैं हम, हाँ फोर एक्स स्क्वायर है, फिर उसके बाद माइनस माइनस कर लेते हैं, आओ ten x minus six x plus fifteen is equal to zero, ठीक। चलो अब कॉमन ले लेंगे, x square four x square minus ten x से क्या कॉमन हो जाएगा मेरा, टू एक्स कॉमन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा भाई, टू एक्स कॉमन हो गया तो ये बचेगा मेरा two x minus five. Same यहाँ से क्या कॉमन हो जाएगा, यहाँ से कॉमन होगा माइनस थ्री कॉमन हो जाएगा मेरा, तो ये बचेगा हम लोगों का two x minus five is equal to zero, ठीक है। अब चलो इधर वाला को मेरे इरेज कर रहे हैं, ठीक है, इसको इरेज कर रहे हैं। चलिए अब सेम इससे पहले वाला में जिस तरीके से तोड़े थे उसी टाइप का इसको तोड़ते हैं, इसको यहां से कर दे रहे हैं इरेज, अब उधर बना रहे हैं इसको, ठीक है। चलो अब एक एक करके दोनों चीजों को लेंगे, तो पहले ब्रैकेट के बाहर वाला टू एक्स माइनस थ्री को एक साथ ले लिए और दोनों ब्रैकेट वाला को एक साथ ले लेंगे, two x minus five is equal to क्या हुआ जीरो। और एक एक करके सोल्व करेंगे तो two x minus three is equal to zero, इसको एक साथ सोल्व करेंगे तो two x is equal to three हो जाएगा, यानी कि x is equal to three by two. Clear है। अब इसको अलग से सोल्व करेंगे हम लोग, जो दूसरा ब्रैकेट था two x minus five is equal to zero, यानी कि two x is equal to five, यानी कि x is equal to five by two. तो हो गया ना भाई, आंसर निकल करके आ गया ना।
Therefore x is equal to three by two ये होगा, या तो फिर x is equal to five by two हो गया। ये मेरा निकल करके आ गया आंसर। बोलो जी, दिक्कत है कुछ समझने में? कोई दिक्कत नहीं है। मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करके जो लीनियर इक्वेशन का फॉर्म में आएगा उस इक्वेशन में उसको डाल करके निकाल देंगे। क्लियर है? आगे समझ में कोई दिक्कत नहीं है? हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी गुड सर, सब समझ में आ रहा है। नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, कमेंट जरूर करना, ठीक है। और हाँ, जो क्वेश्चन बता रहे हैं उसको लिख करके एक बार अपने से उसको सोल्व करना, ताकि अगर कोई डाउट होगा तो उसको आप जो है वो पढ़ करके जो है वो दोबारा उसको समझ सको। क्लियर है? हाँ सर, वेरी गुड सर, समझ में आ रहा है सर, इजी लग रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये है हम लोगों का क्वेश्चन नंबर टू। एक्स और वाई का मान ज्ञात, एक्स और वाई का मान निकाले जबकि find the value of x and y when, दो इक्वेशन दिया यानी दो determinants दिया। ठीक है भाई, दो determinants दिया, देने दो ना, क्या दिक्कत है। चलो आओ, तो यहाँ सबसे पहले हम लोग पहला determinants को सोल्व करते हैं। पहला determinants क्या है, three four y x is equal to ten. तो पहले एक determinants को सोल्व करेंगे तब ना दूसरा determinants में जाएंगे। हाँ सर, सही बोल रहे हैं। तो फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तो थ्री और अब हम डायरेक्ट करें, ठीक है, थ्री और एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स माइनस वाई और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, four y is equal to ten. चलो हम इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन, ठीक है सर, मान लो। अब इधर में सोल्व करते हैं दूसरा determinants को। जो दूसरा determinants क्या था हम लोगों का, four minus sorry four minus three और y x is equal to ये क्या हो गया भाई, फाइव। अब इसको जब सोल्व करेंगे तो सेम वही क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, फोर एक्स और माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, plus three y is equal to five. इसको माने इक्वेशन टू। अब देखो, अब ये तो दोनों इक्वेशन बन गया, लीनियर इक्वेशन बना। अब हमको पता है ना भाई, अगर दो लीनियर इक्वेशन बनता है तो सबसे अच्छा तरीका है, अगर लीनियर इक्वेशन के अंदर का जो पद है, जो द्विघात समीकरण है, अगर उसका डिजिट बराबर होता है तो हम उसको डायरेक्ट काट सकते हैं। लेकिन यहाँ तो बराबर नहीं है। एक इक्वेशन है, पहला इक्वेशन है three x minus four y is equal to ten और दूसरा इक्वेशन है four x plus three y is equal to five. दोनों इक्वेशन का टर्म बराबर नहीं है, तो इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐसे नंबरों से मल्टीप्लाई कर दो जिससे ये दोनों इक्वेशन जो है वो बराबर हो जाए। कर सकते हैं, इक्वेशन वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इक्वेशन टू को फोर से, या मन करे तो इक्वेशन वन को फोर से मल्टीप्लाई करना, इक्वेशन टू को थ्री से, जो मन करे। हम इक्वेशन वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और इक्वेशन टू को फोर से। ये मल्टीप्लाई इसलिए कर रहे हैं ताकि उनके बीच का जो टर्म है वो बराबर हो जाए, तब तो एक को कटेगा। हाँ सर, सही बात है। तो चलो आओ, सबसे पहले अब यहाँ लिख लेते हैं, हम लिखते हैं now equation, now equation one multiply by Multiply by three and equation two by four. हम कर कुछ नहीं रहे, इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं थ्री से और इक्वेशन वन को फोर से। अब बताओ हमको, अगर हम इक्वेशन वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखो, ये हम लोगों का यहाँ देखो भाई, ये इक्वेशन वन है ना, ये देखो ये हम लोग का इक्वेशन वन है। इस इक्वेशन वन को पूरे को मल्टीप्लाई कर रहे हैं थ्री से, तो तीन के मल्टीप्लाई में लिखो तो तीन तीन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नाइन एक्स माइनस चार तिया बारह, बारह वाई इज इक्वल टू तीन दहा तीस। तीन से मल्टीप्लाई किए, इक्वेशन टू को फोर से मल्टीप्लाई किए तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह एक्स हो जाएगा प्लस बारह वाई इज इक्वल टू पाँच चौके बीस हो गया। ये इक्वेशन वन इक्वेशन टू मेरे लिए बन गया। हाँ सर वेरी गुड बन गया। अब क्या करेंगे, अब दोनों इक्वेशन में जो जो कॉमन है उसको काट देना। तो देखो यहाँ पे देखो भाई minus twelve y plus twelve y ये कट जाएगा। हाँ कट गया, कट गया तो फिर बचेगा क्या, जो बचा है उसको जोड़ दो। तो सोलह नाइन नाइन एक्स और सोलह एक्स को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा twenty five x is equal to ये हो जाएगा मेरा फिफ्टी। हाँ सर ठीक है। अब चलो थोड़ा सा इसको हम लोग ऊपर लेकर के चलते हैं यहाँ, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे यहाँ पे, यानी x is equal to fifty divided by twenty five करेंगे तो ये हो जाएगा टू, x का वैल्यू टू आ गया। अब क्या करेंगे, इसको इक्वेशन वन पे पुट कर देंगे। तो अब यहाँ हम लोग लिख सकते हैं now x value, now x value putting in, now x value putting in equation one. इसको किसमें पुट कर रहे हैं भाई, इक्वेशन वन पे हम लोग पुट कर रहे हैं, ठीक है। इक्वेशन वन क्या था, तो इक्वेशन वन हम लोगों के लिए था, इक्वेशन वन हम लोगों के लिए था three x minus four y is equal to ten. अब हम लोग इसमें x का वैल्यू डाल दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री इंटू एक्स का वैल्यू टू है minus four y is equal to ten, ठीक है सर। हाँ सर चलो ओके। अब इसको सोल्व करते हैं आगे, तो ये मेरा हो जाएगा तीन दूनी छः minus four y is equal to ten हो गया, यानी कि minus four y is equal to दस में छः उधर चला जाएगा तो घट जाएगा तो चार बचेगा हम लोगों का, यानी कि y is equal to, थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं, y is equal to four divided by minus four is equal to minus one. यानी कि बेसिकली ये बोल रहा है कि हम लोगों का x जो आया है वो कितना आया है भाई, x आया है हम लोगों का, x हम लोगों का आया है टू और जो y आया है वो हम लोगों का आया है माइनस वन। बताओ जी समझ में आया, बोलो कोई दिक्कत है समझने में? देखो यहाँ पे देखो ना, ये x का वैल्यू था, ये x का वैल्यू था और ये y का वैल्यू था। तो यहाँ पे लिख सकते हैं therefore x is equal to two और लिख सकते हैं y is equal to हम्म, लिख सकते हैं y is equal to minus one हो गया। ये मेरा क्या आ गया, आंसर आ गया। कुछ नहीं कर रहे हैं भाई, लीनियर इक्वेशन है, लीनियर इक्वेशन में डाल डाल के इसको निकाल दे रहे हैं। आया समझ में? ठीक है सर, चलो अब कोई बात नहीं, अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये हम लोगों का क्वेश्चन नंबर थ्री। अब गौर ये करना, मान निकालने बोल रहा है, फाइंड द वैल्यू स्क्वायर। एक्चुअल में ये जो है वो थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स है, यानी कि तीन रो और तीन कॉलम का मैट्रिक्स है। कोई बात नहीं, तीन रो और तीन कॉलम का होगा तो क्या कै, कैसे एक्सपेंशन होता है, कैसे इसको सोल्व किया जाता है, सीखो। तो यहाँ पे पहले इसको ट्रेंगल के शेप में दे देते हैं, ट्रेंगल इज इक्वल टू, यानी कि ये determinants के शेप में डाल रहे हैं इसको हम लोग, four nine seven three five seven five four five. अब क्या करेंगे, जब हम लोग इसको सोल्व करेंगे तो अब इसको सोल्व करने का तरीका आप लोग सीखो। क्या करेंगे, आपको क्या करना है, एक एक करके या तो फिर रो को छुपाना है या एक एक करके कॉलम को, आप पे डिपेंड करता है। देखो ऊपर वाला क्वेश्चन देखो, आपको डिपेंड करता है। अगर आप चाहें तो आप एक एक करके इस सारे रो का एक एक डिजिट को छुपा सकते हैं, या चाहे तो आप कॉलम का एक एक डिजिट को छुपा सकते हैं। किसको छुपाना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन हम हमेशा ये बोलेंगे कि रो या कॉलम में जो छोटा डिजिट होगा उसको छुपाना। अगर रो पे छोटा छोटा डिजिट है तो रो को छुपाना, अगर कॉलम पे छोटा छोटा डिजिट है तो कॉलम को छुपाना, इसलिए क्योंकि मल्टीप्लाई करने में आपको इजी हो। तो देखो रो में है फोर नाइन सेवन और कॉलम में है फोर थ्री फाइव, तो हमको कॉलम छोटा लग रहा है तो हम कॉलम को छुपा रहे हैं। ठीक है सर, आप कॉलम को छुपाओ। तो अब जब कॉलम को छुपाएंगे तो कैसे छुपाएंगे, तो सबसे पहले कॉलम में याद रखना हम कॉलम को छुपा रहे, ठीक है, और एक एक डिजिट सबसे पहले फोर को छुपा रहे, तो फोर को छुपाना है तो फोर को इस तरह से रो में भी छुपाओ और फोर को जो है वो कॉलम में भी छुपाओ, ठीक है। तो पहले जिसको छुपा रहे हैं उसको लिखो, तो पहले फोर को छुपा रहे हैं तो फोर को लिखे इंटू जो बचा उसको उतार दे रहे हैं हम, ठीक है। तो बचा है फाइव सेवन फोर फाइव, जो बचा लिख दिए। अब हमको पता है ना determinants के बाद प्लस माइनस प्लस के शेप में चलता है, तो ऊपर वाला प्लस है तो माइनस होगा ये, ठीक है सर, बिल्कुल सही, माइनस तो होगा ये। अब हम लोग किसको छुपाएंगे, तो अब हम लोग छुपाते हैं, चलो अब हम लोग छुपाते हैं थ्री को, तो थ्री को रो से भी छुपाओ, थ्री से कॉलम को भी छुपाओ, ठीक है। तो थ्री को छुपा रहे तो थ्री लिखेंगे और थ्री का वैल्यू जो बच गया नाइन सेवन फोर फाइव, ठीक है। अब नीचे वाले को छुपाएंगे, अब हम लोग छुपाते हैं इसके नीचे वाले को, तो नीचे में हम लोगों का क्या है फाइव, फाइव प्लस में होगा, रो से भी छुपाओ और कॉलम से भी, ठीक है। तो चलो फाइव को छुपा रहे हैं तो यहाँ लिख देते हैं हम लोग प्लस फाइव को छुपा रहे हैं रो से भी और कॉलम से भी, तो बचा है नाइन सेवन फाइव सेवन, हो गया। अब सिंपल, अब बताओ ये टू बाय टू का मैट्रिक्स बना कि नहीं बना? सर बन गया। अब इसको सोल्व कर दो, आंसर आ गया हाथ में। तो लिखो फोर इंटू फाइव सेवन फोर फाइव है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल करेंगे। तो पाँच पच्चे पच्चीस होगा, पच्चीस माइनस सात चौके अट्ठाईस हो गया, माइनस थ्री हो गया, मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ पच्चे क्या होगा, पैंतालीस होगा, माइनस सात चौके अट्ठाईस हो गया, फिर प्लस फाइव है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे नौ सत्ते तिरसठ हो गया और माइनस सात पच्चे पैंतीस हो गया, ठीक है। अब ये हो गया फोर, अब इसको मल्टीप्लाई करके सोल्व कर देंगे, आंसर जो है वो मेरा निकल करके आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये हो गया, तो फिर देखो 25 से 28 घटेगा तो ये क्या बचेगा, माइनस थ्री, ये माइनस थ्री हो गया इंटू, ये दोनों घटेगा तो घट करके ये होगा मेरा कितना, 17, फिर प्लस फाइव हो गया इंटू, ये दोनों घटेगा तो घट करके मेरा कितना होगा भाई, घट करके 28 होगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तिया बारह हो गया, फिर माइनस सत्रह तिया इक्यावन हो गया, और ये प्लस हो गया आठ पचे चालीस, चार हाथ में चार हसीर, पाँच दूनी दस और चार चौदह, एक सौ चालीस। अब माइनस माइनस जुट जाएगा तो ये माइनस सिक्सटी थ्री और ये प्लस हो गया एक सौ चालीस। जब इसको घटाएंगे तो घटा करके होगा मेरा सेवेंटी सेवन और ये मेरा सेवेंटी सेवन हो गया आंसर। बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है सर जी, थ्री बाय थ्री का होगा, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। एक एक करके छुपाएंगे, या तो फिर एक एक करके रो को छुपाएंगे या एक एक करके कॉलम को छुपाएंगे, इसके बाद बना देंगे। बोलो जी आया समझ में? ठीक है सर आ गया समझ में। अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखो आगे भी ये रहा, बताओ क्या दिक्कत है? अभी जैसे क्वेश्चन था वैसे ही है। देखो क्वेश्चन नंबर फोर पे फाइंड द वैल्यू निकालने बोला। अब आप पे डिपेंड करता है, आप या तो रो को छुपाओ या कॉलम को। भाई देखो कॉलम पे जो है वन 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 है तो छोटा छोटा है, तो हम तो सजेस्ट करेंगे कि कॉलम को छुपाना, पहले वन को छुपाना, फिर वन के बाद इस वन को छुपाना, फिर उसके बाद इस वन को छुपाना, छुपा छुपा करके जो वैल्यू आएगा लिखते जाना, मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ जाएगा। ठीक, इसका भी आंसर आप हमको कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता देना। ठीक है, चलो फोर हो गया, लास्ट क्वेश्चन आज का। ये देखो ये क्वेश्चन नंबर हो गया फाइव। फाइव में भी वही है, कुछ नहीं करना है फाइव में। यहां सिर्फ क्या बोला, उसमें वन टू थ्री फोर था, वन टू थ्री फोर ना होकर के यहाँ नंबर है। देखो सेम वही करेंगे, पहले इसका हम लोग डिटर्मिनेंट्स जो है वो लिख लेंगे, A H G H B F G F C. अब आपका मन, आपको जिसको छुपाना है छुपाओ, रो को छुपाना है रो को छुपाओ, कॉलम को छुपाना है कॉलम को। चलो हम टारगेट करते हैं अगली बार रो को छुपाने का। चलो तो पहले वन को छुपाएंगे तो वन को रो से भी छुपाएंगे और कॉलम से भी, ठीक है। तो चलो हम लोग वन को छुपाए हैं, ए को छुपाए हैं, तो यहाँ क्या लिख रहे हैं हम लोग, ए को छुपाए हैं और जो बचा उसको लिख दो, तो बचा है बी एफ एफ सी, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, एगो को छुपा दिए, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग किसको छुपाएंगे, अब ये प्लस के बाद क्या होगा, माइनस होगा। अब हम लोग माइनस एच को छुपाएंगे, रो को छुपा रहे, ठीक है। चलो इसको छुपा रहे, एच को, इसको रो से भी छुपाओ कॉलम से भी छुपाओ, तो जो बचा उसको लिखो। क्या बचा है भाई, H F जी सी लिख दिए, फिर प्लस, फिर लास्ट रो को छुपाओ, लास्ट वाले डिजिट को छुपाओ, तो चलो छुपाते हैं। तो लास्ट में कौन बचा है भाई मेरा, जी। तो आओ जी को छुपाते हैं, जी को रो से भी छुपाओ और कॉलम से भी छुपाओ, जो बचा उसको लिख दो। तो हम लोग छुपाए थे जी को, जो बचा उसको लिखो भाई एच बी जी एफ, हो गया। अब मल्टीप्लाई करके सोल्व कर देना, हो गया, बन गया क्वेश्चन। आया समझ में, हो गया। बस आई होप बन जाएगा ये भी क्वेश्चन, क्योंकि इजी है, मल्टीप्लाई करके ही तो दिखाना है, दिखा देना, आंसर आ गया। ठीक है, तो जो भी इसी तरीके से जो है वो determinants जो है वो मल्टी आनी आपका जो एक्सपेंशन है वो निकलता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स से जो क्वेश्चन है उसमें थोड़ा सा वो एडवांस फॉर्म में है, निकालना यही है, करना यही है, लेकिन उसमें जो है थोड़ा सा एडवांस फॉर्म है। तो इसके नेक्स्ट वीडियो में जो है हम उन चीजों को बताएंगे। ठीक है, पांच पांच छह छह क्वेश्चन का सेट लाएंगे ताकि आप लोगों को एक एक करके जो है वो सब चीज समझ में आ जाए। ठीक है, आई होप वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मुझसे जरूर पूछिएगा। और अगर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहां आप मुझसे डायरेक्ट जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर class 12 के स्टूडेंट हैं और आपने अभी तक ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, ज्वाइन कर लेना। बाकी कोई भी सब्जेक्ट अगर आपको पढ़ना होगा तो उन सबका वीडियो भी ऑलरेडी अपलोडेड है, आप चाहे तो उन्हें रीड आउट कर सकते हैं। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।